Hello friends, welcome to my YouTube channel students paramount. आज हम philosophy का सेकंड चैप्टर पढ़ेंगे जो कि है concept and scope of education. इसमें हम Education का मीनिंग क्या है, उसका क्या क्या concept है, उसका nature क्या है, scope क्या है, यही सब के बारे में पढ़ेंगे। तो पहले स्टार्ट करते हैं meaning. Education in India is worship and sacred things. मतलब क्या है, इंडिया में वर्शिप को हम लोग एक पूजा की तरह देखते हैं। भगवान को जैसे पूजा करते हैं ऐसे Education को भी हम लोग पूजा करते हैं, पूजा की तरह देखते हैं। एंशिएंट टाइम में जो ऋषि लोग थे वो लोग बोलते थे कि Education हमारा तीसरी आँख है। जैसे कि हम लोग भगवान का जैसे तीसरी आँख होता है वैसे ही हमारा भी तीसरी आँख है Education. हमारा जो इंडियन एजुकेशन कमीशन है, that is called Kothari commission, वो क्या बोला है, the destiny of India is now being shaped in her classrooms. इसका मतलब क्या है, हमारा इंडिया का डेस्टिनी कहाँ पे है, अभी क्लासरूम में है। मतलब Education से ही हमारा इंडिया का डेस्टिनी पता चलेगा। अभी के दुनिया में Education बहुत इंपॉर्टेंट है और बिना Education के कोई भी काम हम लोग नहीं कर पाएंगे। तो अभी देखते हैं इसका मीनिंग क्या है। मीनिंग ऑफ Education, मीनिंग क्या है, देखो हम लोग Education का मीनिंग हम लोग दो वे में देखेंगे। एक है वेस्टर्न व्यू, जो कि वेस्टर्न कंट्रीज हैं उन लोगों का व्यू, और एक है इंडियन व्यू। इंडियन व्यू में भी क्या क्या है, वेस्टर्न व्यू में क्या है, यही सब बारे में हम लोग देखेंगे। तो पहले क्या है वेस्टर्न व्यू। वेस्टर्न व्यू में देखो, etymologically the term Education is derive from following Latin words. कुछ लाटिन वर्ड से आया है, जैसे कि एडुकेयर हो गया, कि एडुसेयर या फिर एडुको। इसका मीनिंग क्या है, जहाँ पे टू राइज होता है, नरिश होता है, मतलब आगे बढ़ता है, या फिर कुछ ट्रेनिंग करते हैं, यही सब चीज़ है Education. तो इथीमोलॉजिकली क्या है, Education का मीनिंग आगे बढ़ना होता है। Education क्या है, Education डेवलपमेंट है, हमारा स्किल का, एटीट्यूड का, वर्चू, हमारा जो हैबिट है वो सब का डेवलपमेंट को हम लोग Education बोलते हैं। कुछ महान आदमी ने हमारा हमारा क्या दिया है, कुछ डेफिनेशन दिए हैं Education का, जिसमें कि सोक्रेटिस आते हैं, प्लाटो, एरिस्टोटल, ऐसे ही बहुत सारे आते हैं। तो उनका डेफिनेशन देखते हैं एक एक करके। तो सोक्रेटिस के हिसाब से क्या है, dispelling errors and discovering truth. मतलब Education का मीनिंग होता है कि हम लोग ट्रूथ को डिस्कवर करेंगे और जो भी रॉन्ग चीज़ है उसको सब काट देंगे। ऐसे प्लाटो क्या बोले हैं, Education is the capacity to feel pleasure and pain at the right moment. ठीक टाइम में हम लोग जो प्लेजर है, जो खुशी है या फिर जो दुख है वो सबको उसको फील कर पाने का कैपेसिटी को एजुकेशन बोलते हैं। एरिस्टोटल क्या बोले हैं? एरिस्टोटल बोले हैं कि education is the creation of sound mind in a sound body. मतलब एक अच्छा बॉडी में एक अच्छा सा क्रिएशन बनाने को एजुकेशन बोलते हैं। ऐसे ही पेस्टालॉजी क्या बोले हैं? Natural hormonal sorry harmonious and progressive development of man's innate power. एक मैन का जो इनेट पावर, अंदर का पावर होता है, उसका नेचुरली एंड हार्मोनिकली जो प्रोग्रेस हो रहा है उसको बोले हैं। ऐसे ही बहुत लोग डेफिनेशन सब दिए हैं। और कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशन देखो, विलियम जेम्स बोले हैं कि fitting the individuals to his physical and social environment. वो उसका जो एजुकेशन सोशल एंड फिजिकल एनवायरनमेंट है उसके साथ उसको एडजस्ट करके रहना को बोलते हैं। ऐसे और बोले हैं, देखो रस्किन बोले हैं leading the human souls to what is best and making what is best out of them. मतलब ह्यूमन सोल को कैसे बेस्ट बनाएंगे और उससे कैसे बेस्ट निकालेंगे, उसी को बोले हैं रस्किन बॉन्ड। देन मॉन्टेजन बोले हैं कि cultivating manners, behaviours, bearing and mind in education. हम लोग अगर मैं हमारा जो मैनर है, बिहेवियर है, वही सबको ठीक करने को और कल्टिवेटिंग करने को एजुकेशन बोलते हैं। ऐसे ही बहुत सारे दिए हैं। ये सब वेस्टर्न आइडियोलॉजी है, वेस्टर्न लोगों के हिसाब से क्या है। ये फॉरवेल बोले हैं कि education is leading and guiding for peace and unity with God. भगवान के साथ यूनिटी में रहने को, पीस शांति से रहने को एजुकेशन बोलते हैं बोले हैं। देन आता है इंडियन व्यू ऑफ एजुकेशन। हमारे इंडिया में एजुकेशन को एक स्पिरिचुअल, एक भगवान जैसे एक आध्यात्मिक रूप से देखा जाता है। इसमें तीन वर्ड देखते हैं हम लोग, शिक्षा, विद्या, संस्कार। ये सब क्या है, एजुकेशन का मीनिंग है। शिक्षा जो कि एजुकेशन के साथ इक्वल वर्ड है, वो कहाँ से डिराइव हुआ है? संस्कृत वर्ड सांस, which means to discipline और to teach. By it is clear that disciplining mind, instructing and teaching is the education. तो शिक्षा का मतलब क्या है? डिसिप्लिनिंग माइंड। हमारा माइंड जो डिसिप्लिन होके जो सीखता है और सिखाता है वो है एजुकेशन। देन विद्या क्या है? Vidya is equal to term education, also derive from the Sanskrit verbal word vid, which means to know. तो विद्या का रियली मीनिंग क्या होगा? नॉलेज। तो एजुकेशन इसी हिसाब से क्या होगा? The process of acquiring knowledge. Then संस्कार, संस्कार एजुकेशन के साथ पास आसपास का चीज़ है। देखो इंडिया में सम्यक अक्रम इति संस्कार, which means giving the right shape to the individual. एक आदमी को अपने राइट शेप देने को संस्कार बोलते हैं, मतलब उसको अच्छा सब देने को। तो इंडिया में there are sixteen sanskar in every individual's life. हमारे इंडिया में सोल सिक्सटीन संस्कार हैं जो कि हमारा एजुकेशन सिस्टम को दिखाता है। तो ये जो संस्कार है वो हमारा जन्म होने से पहले से स्टार्ट होके मरने के बाद तक होता है।
हमारे इंडिया में एजुकेशन को हम लोग बहुत पूजा करते हैं क्योंकि वो हमारा सेकेंड बर्थ या फिर द्वितीयम जन्मम ऐसे बोला जाता है एजुकेशन को। तो उपनिषद के हिसाब से अगर हम देखेंगे एजुकेशन क्या बोलते हैं, सा विद्या या विमुक्त ये, इसका मतलब क्या है, जो लिबरेशन देता है, हमको जो मुक्ति देता है वही विद्या है। Then ऋग्वेद में क्या बोला है, education is a force which makes an individual self reliant and H L H selfless. मतलब एजु एक फोर्स है जो कि इंडिविजुअल को सेल्फ रिलायंट बनाता है। Then याज्ञ याज्ञवल्क्य क्या बोले हैं, education is that which makes a man of good character and useful to the world. मतलब वो एक आदमी को अच्छा बनाता है जिससे कि वो दुनिया का यूज मतलब कुछ फ़ायदा कर सके। कौटिल्य बोले हैं education means training for the country and developing love for it. Kautilya के, के हिसाब से क्या है, एजुकेशन एक ऐसा चीज़ है जो कि कंट्री को डेवलपमेंट में हेल्प करता है। शंकराचार्य क्या बोले हैं, education means the realization of the self and attainment of moksha. Shankaracharya के हिसाब से भी वो एजुकेशन का मतलब क्या है, मोक्ष पाना है। ऐसे ही बहुत सारे लोग दिए हैं, जैसे कि रामा रामकृष्ण परमहंस बोले हैं, दयानंद सरस्वती बोले हैं। दयानंद सरस्वती बोले हैं कि education is a mean for character formation and righteous living. मतलब कैरेक्टर को फॉर्म करने को हमारे इंडिया में ज़्यादा ध्यान दिया गया है। Then Ramakrishna Paramhans बोले हैं कि purification of the mind and heart. Education का meaning purification of mind and heart, हमारा माइंड को और हार्ट को प्यूरिफाई कर, करने को हम लोग क्या बोलते हैं, एजुकेशन बोलते हैं। ऐसे स्वामी विवेकानंद भी बोले हैं कि education is the manifestation of divine perfection already existing in man. जो ह्यूमन के अंदर जो बसा हुआ है उसको निकालने को, वो जो भगवान डिवाइन है उनको निकालने को बोले हैं। Then Gandhi ji defined by education I mean and an all round drawing out of the best in child and man body mind and spirit. मतलब एजुकेशन का मीनिंग एक बच्चा हो या बड़ा हो उसका माइंड स्पिरिट सब ठीक होने को बोले हैं। ऐसे ही बहुत सारे लोग ये बोले हैं। जाकिर हुसैन बोले हैं helping the mind of the education to realise absolute moral and intellectual value. ऐसे सर्वपल्ली राधाकृष्णन बोले हैं training the intellect refinement of the heart and disciples of the spirit in the education. तो ये सब दिए हैं अपने अपने हिसाब से बहुत सारे डेफिनेशन। Then है nature of education. Education का नेचर कैसा है, हम लोग एजुकेशन को बहुत सारे वे में उसका नेचर को डिवाइड मतलब एक्सप्लेन कर सकते हैं, क्योंकि जो एजुकेशन है वो हमारा बर्थ से ही आ जाता है कौन कौन सा कैरेक्टर कैसा होगा क्या। तो चीफ कैरेक्टरिस्टिक्स सब देखते हैं nature of Education का। एक है Education is purposive, कुछ पर्पज़ के लिए हम लोग एजुकेशन लेते हैं। Education is deliberate, education involves care and guidance, मतलब केयर एंड गाइडेंस लगता है। Then education is planned activity, education क्या है, एक प्लान किया गया एक्टिविटी है, सिस्टमेटिक वे में पढ़ते हैं। लाइफ लॉन्ग होता है, कंटिन्यूस होता है, ये लाइफ लॉन्ग होता है, हमारा लाइफ से एंडिंग तक होता है और कंटिन्यूस एजुकेशन पाते रहते हैं। Then education is balance development, ये एक बैलेंस डेवलपमेंट है। Then education is tripolar, इसका तीन चीज़ है। Education involve the teacher, the student and the social environment. Teacher भी है यहाँ पे, स्टूडेंट भी है और सोशल एनवायरनमेंट भी है, और उसी हिसाब से वो चाइल्ड का बिहेवियर चेंज होता है। Then education is psychological as well as social, ये हमारा सोशली भी है और साइकोलॉजिकल भी है। Then narrow and wider meaning of education, education का एक नैरो मीनिंग भी होता है और एक वाइडर मीनिंग भी होता है। नैरो मीनिंग में क्या आता है, जैसे कि टी रायन्स बोले हैं, in the narrower sense in which the term is used in common speech and in legal enhancements. तो नॉर्मल हिसाब में क्या बोला है कि देखो नैरो मीनिंग ऑफ एजुकेशन ये सब है। Narrow type of education is impaired in planned institutions like schools. ये जो स्कूल्स में जो पढ़ाते हैं एक नैरो वे में होता है, मतलब कुछ सिलेबस होगा उसी को ही पढ़ेंगे, वो इसको एजुकेशन बोलते हैं। It is limited to the teaching of readymade material, इसमें रेडीमेड मटेरियल होता है वही सबको हम लोग पढ़ते हैं। Education is regarded as synonymous with instructions, इसमें क्या होगा, एजुकेशन को हम लोग एक इंस्ट्रक्शन के हिसाब से पढ़ते हैं, मतलब कुछ इंस्ट्रक्शन होगा उसको ही पढ़ेंगे। It is deliberate, conscious and systematic influence, ये एक सिस्टमेटिक वे में पढ़ते हैं जिसको कि वो बच्चे आगे बढ़ सकते हैं। Then this type of education is intentional rather than incidental, ये इंटेंस मतलब हम लोग एक सिस्टमेटिक वे में पढ़ते ही आते हैं, सडन कोई इंसिडेंट से नहीं आता है। Then knowledge is considered as the accumulated experience of the human race, बहुत लोगों का जो एक्सपीरियंस है उसी को ही हम लोग थ्योरी लेके वहाँ पे पढ़ देते हैं नैरो में। लेकिन जब वाइडर मीनिंग आता है, वाइडर मीनिंग ऑफ एजुकेशन में क्या होता है, देखो विलियम एच क्लिफर्ड बोले हैं कि from the broad point of view all life thoroughly sorry thoughtfully lived in education. अगर लाइफ टाइम में देखेंगे जो जो भी चीज़ हो रहा है वो भी एक टाइप का एजुकेशन ही है। तो हम लोग अगर देखेंगे ब्रॉडर मीनिंग में देखेंगे और वाइडर मीनिंग में देखेंगे तो क्या है, the process of education in a is a life long process. ये वाइडर मीनिंग में एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है जो कि इन्फेंसी से डेथ तक या फिर ओम टू टर्म तक, मतलब जब एक बच्चा जन्म होता है तब से लेके जब उसका मौत होता है तभी तक चलता है। Then it includes experience gained through the various formal and informal agencies of education. Child can learn from home, school, temple. ये क्या है, ये एक ऐसे, ऐसे एजुकेशन है जो कि हर जगह पे हम लोग को मिलता है।
स्कूल में, घर में, टेंपल में, सिनेमा में, क्लब में, प्रेस में, ट्रैवल करते टाइम, फ्रेंड्स लोगों में, फिजिकली, सोशली, सब जगह पे मिलता है। Every experience is said to be educative. और जो भी एक्सपीरियंस मिला, हम लोग कहाँ पे घूमने जा रहे हैं तो वहाँ पे जो एक्सपीरियंस मिला वो भी एक टाइप का एजुकेशन है। तो ये है इसका wider view. We receive education many a time when we are not conscious of it. हम लोग उसमें कॉन्शियस भी नहीं होते हैं और उस टाइम पे भी कुछ हमको मिलता है एजुकेशन। जैसे कि हम लोग चल रहे हैं, वहाँ पे कहाँ पे गिर जाते हैं तो वहाँ पे भी कुछ एजुकेशन हमको मिला कि नहीं, कैसे चलने से नहीं गिरेंगे, कैसे चलने से गिरेंगे। Then education as a process, और क्या क्या प्रोसेस है एजुकेशन का। वेरियस, देखो वेरियस व्यू है प्रोसेस का, जैसे कि एजुकेशन एज यूनिपोलर प्रोसेस। इसमें क्या होता है, the process of education in the ancient period it may be east और west can seen education as unipolar process. एक यूनिपोलर सिस्टम था, वहाँ पे क्या होता था, teacher plays active role in educational process. वहाँ पे टीचर एक्टिव रोल प्ले करता था। लेकिन मॉडर्न एजुकेशन में क्या है, unipolar process, but the difference is now is that child centred education. यहाँ पे चाइल्ड सेंटर हो गया, उस टाइम पे टीचर सेंटर था, अभी चाइल्ड सेंटर हो गया है। New child centrative centred initiative techniques and apparatus are use to create. अभी वो सब टेक्नोलॉजी आ गया है जिससे कि वो स्टूडेंट अपने आप ही एक ही पढ़ सकता है, तो उसको बोलते हैं unipolar process. Student is focus point in the educational process in the modern education. इसमें क्या है, स्टूडेंट एजुकेशनल पर्पस का मेन चीज़ है। तो Adams pointed out that the activity of the educator and educated pole comes to a point of redistributions which the child tries to acquire certain skills and knowledge or develop a pattern of behavior. Here teacher is nothing but a means by which the child educate himself. तो यहाँ पे टीचर क्या होता है, एक मीन्स होता है, मतलब टीचर का कुछ इन्फ्लुएंस ज़्यादा नहीं रहता है, टीचर सिर्फ एक मीन होता है जो कि एजुकेशन डोनेट करता है। देन कुछ लोग एजुकेशन एज बाईपोलर प्रोसेस बोलते हैं, जैसे कि according to sir John Adams education is a bipolar process. In this process both the educator and educated और स्टूडेंट, मतलब वहाँ जो यूनिपोलर था वहाँ पे आइदर टीचर एक इंपॉर्टेंट रोल था या फिर स्टूडेंट एक था, लेकिन बाईपोलर में क्या होता है, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, टीचर भी स्टूडेंट भी। Education in this way becomes a shared activity. तो इधर क्या होगा, शेयर प्रोसेस होगा, दोनों में शेयर होगा, वो टीचर एंड स्टूडेंट इन्फ्लुएंस होंगे इसमें। देन आता है education as a tripolar process. इसमें क्या होगा, तीन, तीन लोग का काम होता है, जैसे कि एक है टीचर, एक है चिल्ड्रन और एक है सोसाइटी। तो ये तीनों इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और तीनों थ्री डायमेंशन बोलते हैं इसको, और ट्राईपोलर प्रोसेस भी बोलते हैं। ये कौन दिए हैं, जॉन ड्यूई।
तो यहाँ पे कुछ फिगर देख सकते हैं। देखो इधर टीचर है, राइट साइड में सोशल एनवायरनमेंट है और मिडिल में प्यूपिल है। तो यहाँ से ही एजुकेशन होता है, इसको बोलते हैं ट्राईपोलर प्रोसेस ऑफ एजुकेशन। और जो नीचे वाला भी photo, student, teacher and social environment, ये हो गया tripolar process of education. Then उसके बाद है scope ऑफ एजुकेशन। तो scope क्या है एजुकेशन का, scope क्या है, क्या है, कहाँ कहाँ पे इसका scope है, कौन कौन से जगह पे, वो सब पढ़ेंगे।
तो scope of education, scope of education is as vast as life itself. हमारा लाइफ जितना है उतना ही scope, मतलब लाइफ टाइम में हम लोग बोल सकते हैं कि एजुकेशन इज लाइफ है और life life is education, all life is education and education is life. तो एजुकेशन क्या है, एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। इसमें फॉर्मल हो गया, इनफॉर्मल, नॉन फॉर्मल, सब प्रोसेस में हम लोग एजुकेशन को पा सकते हैं। वो चाइल्ड अपने एवरी सोर्स से ही एजुकेशन को पा सकता है।
एजुकेशन हर जगह पे होता है, उसका कल्चरली, इंटेलेक्चुअल, फिजिकल, रिलीजियस सब जगह पे है। Education has moved away from preparing pupils to fit in a particular society, but it seeks to make them feel that they belongs to the larger world family. तो वो क्या करता है, हम लोग को एक पार्टिकुलर सोसाइटी से लेके पूरा दुनिया के साथ मिलाता है एजुकेशन। तो the following are may be included under the scope of education. तो scope ऑफ एजुकेशन में ये सब आता है, that is aim of education. Aim of education में क्या होगा, हमारा एम जो है एजुकेशन का जो एम होगा उसी हिसाब से हमारा scope भी होगा। जैसे कि हम अगर वो self realization, liberalization, character formation, development में, सिटीजन ट्रेनिंग में, वही सब में हो रहा है, तो हमारा एम सब यही सब होना चाहिए। ये सब एम ऑफ एजुकेशन होने से हम लोग को scope भी उसी हिसाब से मिलेगा। Then curriculum, the curriculum is the sum total of educational experience. Curriculum can be considered as totally totality of education. मतलब हमारा जो टोटल एजुकेशन जो भी हम लोग मिले हैं वही सबका टोटल को देखने से टोटल एक्सपीरियंस जो है उसको हम करिकुलम बोलते हैं। जो वो साइकोलॉजी फिजियोलॉजिकल हो सकता है, साइकोलॉजिकल हो सकता है, सोशल सोशियोलॉजिकल प्रिंसिपल हो सकता है, जिससे कि हमारा करिकुलम अच्छा हो सके। Then methods of teaching, modern education involves in discovering and improving. अभी का जो है बहुत नया नया प्रोसेस आ गया है। वो पहले क्वेश्चन आंसर मेथड हो गया, problem solving method, inductive and deductive method, play way method, activity method, ये सब आगे पढ़ेंगे क्या क्या है। तो यही सब मेथड हम लोग पा सकते हैं, इसके scope है। Then teacher, teacher play key role in the educational process. Educational process में टीचर हो गया या फिर फिलोसोफर, साइकोलॉजिस्ट, स्कॉलर, इन लोग का ओपिनियन जो टीचर्स इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो टीचर्स से क्या होगा, education discuss about various ways of teachers role for effective education. It is experience that there should be good, favourable and parental relationship between teacher and student. तो टीचर स्टूडेंट के बीच में एक अच्छा रिलेशन रहना चाहिए, उससे क्या होगा, एजुकेशन का ट्रांसफ़र हो पाएगा। Then student,
The essence of education is all round development of the student. तो हमारा जो एजुकेशन किसके लिए है, स्टूडेंट के लिए है। तो जो भी चीज़ चल रहा है वो सब स्टूडेंट के लिए, उसका physical, mental, social, emotional, ethical, economical, spiritual, वो सब डेवलपमेंट का एक्सपेक्ट करते हैं हम लोग स्टूडेंट से। तो student should have the curious state of mind, उसका क्यूरियोसिटी होना चाहिए वो नॉलेज एक्वायर करने के लिए। मॉडर्न एजुकेशन क्या होता है, मॉडर्न एजुकेशन जो टेक्निक आ रहा है वो उसमें सब एनकरेज कर रहा है इंटेलेक्ट, उसका जो इंटीग्रल डेवलपमेंट, मतलब उसका टोटल डेवलपमेंट होगा, उसका सेल्फ लर्निंग में एनकरेज कर रहा जा रहा है। Then discipline, discipline also plays silent role in modification of behaviour of the child. उसका बिहेवियर चेंज करने में, उसका डिसिप्लिन आने में एजुकेशन हेल्प करता है। All the philosophies explain discipline in their own way. जो भी है, जो भी आइडियोलॉजी है, जो भी फिलोसॉफिकल थ्योरी है, वही सब में क्या होता है कि डिसिप्लिन लाने को मतलब ट्राई करते हैं। Naturalism denied the disciplines and proposal natural disciplines, and pragmatism explains importance of self aspect discipline for the effective education. तो जो भी एजुकेशन प्रोसेस है उसी में क्या होता है, डिसिप्लिन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Then education deals with problems and issues of education such as vocationalization of education, population education, moral education, बहुत सारा एजुकेशन प्रोसेस है, उसी में भी scope है। Then there are many new subject involve for education, बहुत सारे नया नया एजुकेशन भी आ गया है, जैसे कि साइकोलॉजी हो गया, sociology of education, philosophy of education, यही सब नया नया concept है। Then chief element of educative process, chief edu chief element सब क्या क्या है, पहला है व्हाई टू एजुकेट, क्यों एजुकेट करना है, तो वो कहाँ से पता चलेगा, जब हम उसका एम एंड डेवलपिंग इंस्टीट्यूशन देखेंगे तब पता चलेगा कि why the education. Then whom educate, कौन करेगा एजुकेट, कौन करेगा, मतलब हुम टू एजुकेट, किसको एजुकेट करेंगे हम लोग, चाइल्ड को। हु इज एजुकेट, कौन करेगा, टीचर। वेयर, कोई जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है। व्हाट टू एजुकेट, किसको एजुकेट करेंगे, मतलब क्या एजुकेट करेंगे, उसका जो करिकुलम है। देन हाउ टू एडुकेट, कैसे करेंगे, उसका जो है एम है, मेथड्स है, वही सबसे करेंगे। एंड व्हेन, कब करेंगे, जब उसका इंटरेस्ट होगा।
तो ये सब है उसका scope.
सो, आज के लिए इतना है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग type and function of education पढ़ेंगे। Please like, share and subscribe my channel. Thank you.